भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व बल्लेबाज जैकब मार्टिन एक सड़क दुर्घटना में गंभीर रूप से घायल हो गए। इस हादसे के बाद मार्टिन अपनी मौत से जंग लड़ रहे हैं। वहीं उनके इलाज के लिए उनका परिवार धनराशि जुटाने के लिए काफी संघर्ष कर रहा है। मार्टिन के परिजनों ने मीडिया से मदद की गुहार लगाई थी। मार्टिन के परिवार की मदद मांगने के बाद भी मीडिया के अलावा कुछ पूर्व भारतीय क्रिकेटर भी उनकी मदद के लिए आगे आए हैं। मार्टिन का बड़ोदरा के अस्पताल में इलाज चल रहा है। वो इस समय लाइफ सपोर्ट पर है। उनका बीते साल दिसंबर में एक्सीडेंट हो गया था, जिससे उन्हें फेफड़े और लीवर में चोटें आई हैं। मीडिया ने उनके इलाज के लिए 5 लाख रुपए की मदद की है। बड़ौदा क्रिकेट संघ ने भी उन्हें 3 लाख रुपए दिए हैं। बीसीसीआई और बीसीए के पूर्व सचिव मार्टिन के परिवार की मदद कर रहे हैं। बीसीए के सचिव संजय पटेल ने जैकब के परिवार की मदद करने के लिए पहला कदम उठाया। इसके बाद पूर्व भारतीय क्रिकेटर जहीर खान, मुनाफ पटेल, सौरव गांगुली और टीम इंडिया के कोच रवि शास्त्री के अलावा इरफान पठान, यूसुफ पठान सरी के खिलाड़ियों ने भी मार्टिन के परिवार की मदद के लिए आगे हाथ बढ़ाया है। मार्टिन ने भारत के लिए 10 वनडे मैच खेले थे। वनडे क्रिकेट में उन्होंने अपना पहला डेब्यू साल 1999 में वेस्टइंडीज के खिलाफ किया था।